नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर चक्षु और आज हम बात करेंगे chelidonium majus के बारे में। एक ऑर्गेनो स्पेसिफिक लिवर के लिए स्पेशलाइज्ड मेडिसिन है। गॉल ब्लैडर संबंधी परेशानियों में बहुत अच्छे इंप्रूवमेंट्स देती है, पर प्रॉब्लम यह है कि आप लोगों को इसे इस्तेमाल करना नहीं आता, इसकी डोसेज नहीं पता, इसके बेनिफिट्स नहीं पता, कब इस्तेमाल करनी है, कैसे इस्तेमाल करनी है। इन बातों का जवाब इस वीडियो में आपको देते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं chelidonium majus है क्या। देखिए, chelidonium majus बेसिकली एक पीरिनियल हर्ब है, यानी मौसम के हिसाब से या समय के हिसाब से थोड़े दिन तक उगती है, उसके बाद खत्म हो जाती है। एक एवरग्रीन टाइप की कोई ऐसा पौधा नहीं है। इस पौधे की एक खासियत है कि ये जो पौधा है इसके पीले रंग के फूल होते हैं। ये जो पीला रंग का फूल है ये कुछ ऐसा पीला रंग है जो जॉन्डिस के मरीज की स्किन से मैच करता है या उसके स्टूल से मैच करता है। तो पुराने ज़माने में जो वैद्य वगैरह होते थे इसके फूल को क्रश करते थे और उसका जो लिक्विड होता है और पत्तों का लिक्विड मिला के मरीज को पिलाया करते थे, उससे मरीज का जॉन्डिस ठीक हुआ करता था। यूरोप में बहुत ज़्यादा मिलता है, ईस्टर्न जो हमारे कजाकिस्तान, तजिकिस्तान, ये सारे एरियाज हैं इसमें बहुत मिलता है और इंडिया में बहुत ज़्यादा मिलता है। ठीक है, तो ये बात हो गई chelidonium majus के पौधे के बारे में होगा। अब बात करते हैं बेनिफिट्स की। सबसे पहले समझिए, ये एक कंप्लीट ऑर्गेनो स्पेसिफिक दवा है, यानी एक पर्टिकुलर ऑर्गन या ऑर्गन की जैसी परेशानियों को टारगेट करती है। तो पहले बात कर लेते हैं लिवर की, कि लिवर की को में इसकी दवा के क्या बेनिफिट्स हैं। सबसे पहले समझिए, अगर आपको हेपेटाइटिस में ए, बी या सी है, बहुत अच्छी दवा है उसके लिए। अगर आपको हेपेटोमेगाली हो रही है, नहीं लिवर का साइज बढ़ रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। अगर आपको fatty liver grade one, grade two, grade three हो रहा है, लेकिन ग्रेड थ्री के आगे अभी पेशेंट नहीं गया, यानी स्कैरिंग नहीं हुई है, लिवर में हार्डनेस नहीं आई है, बहुत अच्छी दवा है। अगर आपको लिवर में कोई सिस्ट टाइप की बन रही है जो कि प्री कैंसरस टाइप है, अभी कैंसर नहीं बना है, सिस्ट जैसी कंडीशन है, लिवर कुछ बढ़िया सा काम नहीं कर रहा है, तो ऐसी कंडीशन में जो Chelidonium है वो एक बहुत ही बेहतरीन दवा है। अब अगर आप रिपोर्ट्स के हिसाब से बात करें तो समझिए, अगर आपका बिलिरुबिन बढ़ जा रहा है, यानी बाइल बढ़ जा रही है, टोटल बिलिरुबिन, डायरेक्ट बिलिरुबिन, बिल्कुल बहुत अच्छी दवा है, आप फौरन इस्तेमाल करिए, इंप्रूवमेंट आने लग जाएगा। अगर आपको जो लिपिड प्रोफाइल्स हैं वो ज़्यादा बढ़े हुए हैं, आपका लिवर कमज़ोर है, जो लिपिड प्रोफाइल को कंट्रोल नहीं कर पा रहा, परहेज करने के बाद भी आप Chelidonium इस्तेमाल करिए, बहुत अच्छे रिजल्ट्स देगी। ठीक, अगर आपके लिवर में कुछ हेमेंजियोमा टाइप बन जा रहा है, यानी कुछ ब्लड क्लॉट टाइप का बन गया, कुछ तरह की परेशानी हो गई, तो वहां पे भी chelidonium majus का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो कुल मिला के लिवर संबंधी मैक्सिमम बीमारियों में chelidonium majus एक बहुत अच्छा रिजल्ट शो करती है।
अब दूसरा बेनिफिट यहीं पे आ जाता है लिवर के फंक्शंस का, यानी जॉन्डिस टाइप कंडीशन। अगर मरीज को पीलिया जैसे लक्षण आने लगे, यानी लिवर हमारा गड़बड़ हो गया, ये सारी बीमारी हो गई, तो क्या होगा, पीलिया जैसे लक्षण आएंगे। तो पीलिया में ये दवा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। आपको अपने पीलिया को झड़वाने की ज़रूरत नहीं है, आप अगर Chelidonium इस्तेमाल करेंगे रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिलेंगे। तो पीलिया के लक्षण क्या आएंगे जब हमें Chelidonium यूज़ करनी है? आंखों में बिल्कुल गाढ़ा पीला रंग होने लग जाए, स्किन पे पीलापन आने लग जाए, आपके जो आप मोशन पास कर रहे हैं, स्टूल यानी लेटरिन पास कर रहे हैं, उसमें बिल्कुल पीलापन आए, या फिर वो क्ले कलर यानी जो रेत के जैसा रंग है वैसा हो जाए, ग्रेइश कलर की होने लग जाए। इसके अलावा जो आपकी जीभ है बिल्कुल पीली होने लग जाए, उसके किनारे से बिल्कुल दांतों के निशान आने लग जाए, फ्लैबी हो जाए, संग में मरीज को कमजोरी आने लग जाए, थकान होने लग जाए, पड़े रहने का मन करे, उठने का मन करे, उठने का मन ना करे, वजन कम होने लग जाए, ऐसी कंडीशंस में आप Chelidonium इस्तेमाल करिए, पेशेंट का जॉन्डिस बहुत जल्दी रिकवर कर जाता है। एक और इंपॉर्टेंट बात समझिए, Chelidonium हम डॉक्टर्स खासकर तब इस्तेमाल करना प्रेफर करते हैं जब कोई ऑब्स्ट्रक्शन हो। सपोज करिए अगर गॉल ब्लैडर आपके gall bladder stone gall bladder stone आपके गॉल ब्लैडर की नेक में फंस गया, उसकी वजह से पीली पीलिया बन रहा है, Chelidonium एक बहुत अच्छी दवा है। हम गॉल ब्लैडर स्टोन को नेक में फंसने से भी इस दवा से बचा सकते हैं, लेकिन डोसेज डॉक्टर के हाथ में रखिएगा तभी रिजल्ट मिलेगा। ठीक। सिमिलरली अगर लिवर में कोई एक ऐसी परेशानी है, कोई पोर्टल जो है हाइपरटेंशन की दिक्कत है मरीज को, या कुछ ऐसा दिक्कत हुई इसकी वजह से हेपेटिक्स पोर्टल सिस्टम जो हमारा है वो गड़बड़ा गया है और मरीज को ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस लाइक कंडीशंस आ रही हैं लिवर में कंप्लेंट की वजह से, तो वहां पर भी chelidonium majus एक बहुत इंपॉर्टेंट रेमेडी है और बहुत अच्छे रिजल्ट्स दिखाती है। अब आ जाइए तीसरे बेनिफिट के ऊपर जो इसी से जुड़ा है, यानी गॉल ब्लैडर। अब देखिए लिवर गॉल ब्लैडर से जुड़ा हुआ ऑर्गन है, हमारा स्टोरेज ऑर्गन है। दुनिया कहती है इसका ऑपरेशन करा दो अगर पथरी हो गई तो। क्यों को ऑपरेशन कराना है अगर chelidonium majus आपके पास है तो? मतलब अगर आपके गॉल ब्लैडर में स्वेलिंग आ रही है, Chelidonium बहुत अच्छी दवा है। अगर गॉल ब्लैडर स्टोन हो रहे हैं, Chelidonium बहुत अच्छी दवा है। अगर गॉल ब्लैडर का कॉलिक यानी दर्द हो रहा है, Chelidonium बहुत अच्छी दवा है। गॉल ब्लैडर कैंसर की तरफ कंडीशन जा रही है, Chelidonium बहुत अच्छी दवा है। गॉल ब्लैडर की नेक में पथरी फंस जा रही है, Chelidonium बहुत अच्छी दवा है। अगर सीबीडी में सूजन आ रही है, Chelidonium बहुत अच्छी दवा है। रिपोर्ट्स में देखेंगे तो अगर मरीज का कहीं ना कहीं आपका एएलपी या जीजीटी बढ़ रहा है, Chelidonium बहुत अच्छी दवा है। लिवर में फैटी लिवर हुआ तो क्या बढ़ेगा, एसजीओटी एसजीपीटी बढ़ने लग जाएंगे वहां पे, अब वहां पे भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। संग में एएलपी जीजीटी बढ़ रहा है मतलब गॉल ब्लैडर में प्रॉब्लम आ रही है, बिल्कुल इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक। अब यहीं पे अगर लक्षणों की बात करें तो भाई अगर गॉल ब्लैडर स्टोन हो जाएगा तो उसकी वजह से मरीज को जो दर्द होगा वहां पे इस्तेमाल कर सकते हैं। उसकी वजह से मरीज को जो अलकस महसूस होगा, भारीपन महसूस होगा, उसमें आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर कभी दर्द उठा जो कि आपके यहाँ पे राइट साइड में रिब के नीचे से कमर तक जाने लग जाए या पीठ तक जाने लग जाए या शोल्डर के पीछे तक जाने लग जाए, गॉल ब्लैडर स्टोन का दर्द कैसा भी हो सकता है, तो वहां पर Chelidonium एक बहुत अच्छी दवा साबित होती है। और गॉल ब्लैडर स्टोन्स को डिसॉल्व करने में ये एक दवा का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, लेकिन इसकी डोसेज यानी कौन सी पावर में किस तरह से लेनी है, ये मरीज के लक्षण के हिसाब से डॉक्टर डिसाइड करे, ज़्यादा बेटर है। अब इसी से जुड़ा जो एक और बेनिफिट आता है दैट इज इंडाइजेशन यानी अपच। अब अगर सपोज करिए आपको अपच संबंधी लक्षण आ रहे हैं कि लिवर ढंग से काम नहीं कर रहा, तो बाइल बढ़िया नहीं बन रही, कोई ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा है, चाहे वो सीबीडी की नली में हो यानी कॉमन बाइल डक्ट में हो, या फिर वो गॉल ब्लैडर में कोई दिक्कत हो या लिवर में कोई दिक्कत हो, कुल मिला के बाइल बढ़िया नहीं बन रही, उसकी वजह से क्या होगा, अपच। अपच का मतलब कॉन्स्टिपेशन भी हो सकता है, डायरिया भी हो सकता है, या फिर ऑल्टरनेटिंग डायरिया कॉन्स्टिपेशन भी हो सकते हैं। पर ये आईबीएस की वजह से नहीं हो रहा है, लिवर की वजह से हो रहा है, ठीक। तो यहाँ पर Chelidonium एक बहुत अच्छी दवा है। अब सपोज करिए कॉन्स्टिपेशन हुआ तो क्या होगा, लेटरिन आएगी, टाइट आएगी, गोल गोल सी आएगी, अजीब अजीब सी आएगी और बिल्कुल लच्छे टाइप ना, गोल गोल बॉल टाइप के निकलेंगे। अगर डायरिया हो गया तो बिल्कुल पीले रंग की फटी फटी सी, पानी जैसी चिपचिपाई सी, ऐसी स्टूल पास होने लग जाएगा। Chelidonium majus बहुत अच्छी दवा है, आप इस्तेमाल करेंगे रिजल्ट ज़रूर मिलेंगे। इसके अलावा अगर सपोज करिए पेशेंट के पेट में अल्कस महसूस हो रहा है, पेट गुम हो जा रहा है, डाइजेशन प्रॉपर नहीं आ रहा है और मरीज को अजीब सा महसूस हो रहा है और सारी रिपोर्ट्स के हिसाब से कहीं ना कहीं वो लिवर जिम्मेदार है इस अपच के लिए, Chelidonium इस्तेमाल करिए, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। अब इसी से जुड़ा एक और बेनिफिट है दैट इज गैस्ट्राइटिस. अब देखिए सपोज समझिए बात को, लिवर का अपच से मतलब है, गैस्ट्राइटिस से मतलब नहीं है। लेकिन अगर लिवर की वजह से अपच लाइक सिम्टम्स आए और उसके संग में गैस्ट्राइटिस भी हो, अब क्या है, मरीज खाना तो खा रहा है, खाना जा रहा है और लेकिन डाइजेस्ट प्रॉपर नहीं हो पा रहा, तो क्या होगा, खाना पेट में सड़ेगा, उसकी वजह से जो बाकी हम खाना खा रहे हैं वो स्टमक में ही पड़ा रहेगा, राइट। फिर क्या होगा, वो खाना ऊपर को आएगा तो मरीज को क्या होगा, नोजिया यानी उबकाई और वॉमिटिंग यानी उल्टी आ सकती है। हर समय खाना ऊपर ऊपर को आने की कोशिश करेगा, पेट फूला हुआ है, नीचे नहीं, नाभि से ऊपर के पेट में भी फूला फूलापन है और नाभि से नीचे मरीज को दर्द है। ऐसे में ये जो जल मरीज को इस समय अल, अलकस सी महसूस हो रही है, उसमें उसे गर्म पानी पीने से आराम आ रहा है, यानी एसिडिटी हो रही है लेकिन गर्म पानी पीने से आराम आ रहा है, खाना खाने से आराम आ रहा है, और जो दर्द है एसिडिटी वाला वो उल्टा ही उबकाई के संग संग में बिल्कुल पीठ तक जा रहा है, मरीज बेचैन है और कहीं ना कहीं जो रिपोर्ट्स हमने कराई उसमें महसूस हो रहा है कि लिवर जिम्मेदार है। तो यहाँ पर Chelidonium is a very good medicine. तो ये हो गई बात बेनिफिट्स के बारे में। अब आ जाइए डोसेज के ऊपर, भाई कैसे इस्तेमाल करें इस दवा को। Chelidonium अगर आपको इस्तेमाल करनी है तो देखिए ऑप्शंस क्या क्या है हमारे पास, mother tincture Q, thirty potency, two hundred potency. तो सबसे पहले समझ लीजिए भैया ये जो Chelidonium 200 है ये अपने घर से दूर रखें, अगर घर पे रखें तो सिर्फ डॉक्टरी परामर्श में रखें। डॉक्टर अगर एडवाइस कर रहा है तो उसके हिसाब से ली गई डोसेज Chelidonium 200 की आपके लिए बेनिफिशियल है।
Self medication में सेफर डोसेज में हमारे पास कौन सी दो पोटेंसी हैं? एक हो गया भैया क्यू यानी मदर टिंचर, एक हो गया भाई थर्टी, सीधी सी बात, ठीक। अब सबसे पहले समझ लीजिए कि Chelidonium mother tincture इस्तेमाल कैसे करें। बहुत सारे लोगों ने मुझे बोला सर वो Chelidonium mother tincture डॉक्टर ने कहा कि वो नाभि पे लगा लो, पेट पे लगा लो, रगड़ लो, ऐसे भी बहुत सारे लोग आए मेरे पास। तो भाई प्लीज़ ये काम ना करो। नॉर्मली होम्योपैथी की जो दवाइयाँ हैं वो इंटरनल मेडिकेशन में बहुत अच्छा काम करती हैं, आपको ऊपर से लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। आपको अगर इंडाइजेशन यानी अपच जैसे लक्षण आए, गैस जैसे लक्षण बने, आप Chelidonium majus को क्यों यानी मदर टिंचर में घर में रखिए। आप दिन में पाँच बूंद दवा दिन में तीन बार के हिसाब से इस्तेमाल करिए, आपको इंप्रूवमेंट आने लग जाएगा। कोई भी इमरजेंसी आती है यानी अपच लेग में जो सिम्टम्स आए और उसके संग में या फिर आपको गैस्ट्राइटिस जैसे सिम्टम्स आए और बेचैनी होने लग जाए, घर में कोई दवा नहीं है, आप मदर टिंचर क्यू जो है पाँच बूंद दवा के हिसाब से दो दो घंटे पे भी इस्तेमाल करेंगे, अड़तालीस आवर्स तक भी अगर इस्तेमाल करते हैं तो इंप्रूवमेंट हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। और अड़तालीस आवर्स तक जाने की ज़रूरत ही नहीं है, हर दो घंटे पे बारह घंटे भी इस्तेमाल कर लेंगे, पेशेंट को इंप्रूवमेंट आ जाएगा। बशर्ते कि मरीज़ का पेट खाली नहीं होना चाहिए, हल्का सा लिक्विड डाइट मरीज़ को ज़रूर देते रहें। अब बात कर लेते हैं कि भाई अगर ये जो लिवर संबंधी परेशानी हो रही है तो उसमें क्या क्यों इस्तेमाल कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। फैटी लिवर की परेशानी है, रिपोर्ट्स में फैटी लिवर ग्रेड वन आ रहा है, आंख बंद करके Chelidonium majus q यानी मदर टिंचर दस बूंद दवा सुबह शाम के हिसाब से यूज़ करिए, 45 डेज तक यूज़ करिए, एक्सरसाइज प्रॉपर करिए, डाइट का ध्यान रखिए, आपका जो फैटी लिवर है वो इम्प्रूव हो जाएगा। लेकिन समझिए हिंदुस्तानियों की शान है फैटी लिवर ग्रेड वन, क्योंकि 80 परसेंट लोगों की रिपोर्ट में मिलता है। डरने वाली कोई बात नहीं है। आप इस्तेमाल करेंगे लिवर के संग में थोड़ी मेहनत करेंगे, थोड़ा परहेज करेंगे, थोड़ी एक्सरसाइज करेंगे, सिम्टम से छुटकारा मिल जाएगा। और फिर डॉक्टर को दिखा लीजिए, अगर वो कहते हैं थोड़े दिन कंटिन्यू कर लो, पैंतालीस दिन के बाद कहते हैं कंटिन्यू कर लो, तो भाई कंटिन्यू कर लीजिए। हो सकता है आपका grade one fatty liver normal हो जाए। पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, ग्रेड टू से ग्रेड बनाना। तो अगर ग्रेड टू से ग्रेड बनाना है तो यहीं पे मदर टिंचर जो आपका है ये दस बूंद दवा दिन में तीन बार हो जाएगा, परहेज ज़्यादा बढ़ जाएगा, एक्सरसाइज ज़्यादा बढ़ जाएगी। अब सपोज थर्टी पोटेंसी यहीं पे यूज़ करनी है तो पहले तो मैं कहूँगा मत यूज़ करो, यूज़ करना चाहते हैं मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप थर्टी पोटेंसी पाँच बूंद दवा सुबह शाम के हिसाब से रेगुलर यूज़ करें, सिमिलर काइंड ऑफ रिजल्ट्स मिलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मदर टिंचर एक बेटर ऑप्शन है, मैं मदर टिंचर को चूज़ करता, बाकी आपकी मर्जी है। अब सपोज गॉल ब्लैडर रिलेटेड परेशानियां हैं कि भाई गॉल ब्लैडर में स्टोन हो गया, डॉक्टर साहब दवा बता दीजिए, बहुत सारे कमेंट्स आते हैं दवा बता दीजिए गॉल ब्लैडर स्टोन की, तो भैया Chelidonium majus क्यों इस्तेमाल कर लो, आप थोड़े दिन करके देखो। सबसे पहले तो लिवर पे ही असर पड़ेगा ना कुल मिला के, तो Chelidonium majus यूज करने से लिवर इंप्रूव हो जाएगा। गॉल ब्लैडर स्टोन तो कुछ समय के बाद ही गलेगा, इतनी जल्दी नहीं गलने वाला। तो आप क्यू को इस्तेमाल करें, वही सेम दस बूंद दवा दिन में तीन बार के हिसाब से यूज़ करें, लगभग तीस दिन से साठ दिन तक यूज़ करें। अगर आपके अल्ट्रासाउंड में गॉल ब्लैडर में इंप्रूवमेंट नहीं आ रहा है गॉल ब्लैडर स्टोन के अंदर, तो बिल्कुल निराश ना हो, ढंग से डॉक्टरी परामर्श लें, ढंग से डाइट प्लान पे फोकस करें, एक्सरसाइज पे फोकस करें, और भी दवाइयां हैं जो संग में देनी पड़ेंगी। धीरे धीरे करके गॉल ब्लैडर स्टोन्स डिसॉल्व होते हैं। वीडियोस बहुत सारी हैं मेरी, आप चाहें देख सकते हैं। मैं खुद कहता हूं हर मरीज़ का नहीं डिसॉल्व होता, पर फिर भी होम्योपैथी 70% मरीजों के गॉल स्टोन डिसॉल्व कर सकती है। संग में अगर गॉल ब्लैडर स्टोन का दर्द हो रहा है, गॉल ब्लैडर में स्वेलिंग आ रही है या किसी और तरह की परेशानी है, इंप्रूवमेंट ज़रूर आएगा। अब अगर आप ओवरऑल बात करें कि भाई हम कौन सी पोटेंसी घर में रखें, क्यू या 30, तो मैं आपसे कहूँगा क्यू रखिए घर में। 30 मिल जा, क्यू नहीं मिल रहा, 30 मिल रही है तो एक अलग बात है, अदरवाइज क्यू रखिए। कैसी भी परेशानी, जो बेनिफिट्स मैंने आपको बताए हैं, इमरजेंसी में 10 बूंद दवा दिन में 3 बार के हिसाब से या फिर 2-2 घंटे पर भी यूज़ कर सकते हैं। रेगुलर डोसेज में 10 बूंद सुबह शाम के हिसाब से रखिए। कुछ केसेस में 5 बूंद दवा भी यूज़ कर सकते हैं अगर ज़्यादा 10 बूंद की ज़रूरत नहीं है तो। ठीक, 30 पोटेंसी यूज़ करना प्रॉब्लम नहीं है, पर उसकी डोसेज थोड़ा रेस्ट्रिक्ट रखनी पड़ती है। इंप्रूवमेंट आता है पर क्यू से ज़्यादा बेटर आता है, ये मेरा मानना है। ठीक, इसके ऊपर पोटेंसी पे जाना है या कुछ ऐसी समस्या है जिसमें Chelidonium लेने से इंप्रूवमेंट नहीं आ रहा है तो डॉक्टरी परामर्श ज़रूरी है। और डॉक्टर जब ढंग से आपकी कंप्लेंट्स देखकर उसके हिसाब से दवा की पोटेंसी सेट करेंगे, इंप्रूवमेंट ज़रूर आएगा। तो I hope कि मैंने इस वीडियो में Chelidonium संबंधी जो जानकारी आपको दी है आप उससे संतुष्ट होंगे, बातें समझ में आई होंगी, समझ में आई हैं तो मेरे को थम्स अप ज़रूर दीजिए और जुड़ना ही जुड़िए हमसे। हम आपको सिखाएंगे कि देखिए होम्योपैथी से साइंटिफिकली हम लोग किस तरह से चीज़ों की, लोगों की मदद करते हैं, कंप्लेंट्स में लोगों को इंप्रूवमेंट देते हैं। इस पहल के संग जुड़िए, होम्योपैथी की पब्लिक इमेज हम लोग मिलकर इंप्रूव करेंगे। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मेरी तरफ से नमस्कार, थैंक you.